कि नमस्ते विल्कम टू इस वीडियो एक बात क्लियर करना चाहूंगा अगर आपने वार्म आप नहीं किया तो पहले जाके वार्म आप कर लेजिए वीडियो स्टार्ट होने से पहले आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे होता है 100 काट्विल किस तरह से यह 100 काट्विल बहुत अच्छी तरह से किया जाता है मैं यह आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा भी तो पूरा वीडियो को लास्तिक दिखिए आपको पता चल जाएगा कैसे 100 काट्विल करना है और हाँ एक जरूरी बात जो है अगर यह है 100 काट्विल सीखने से पहले जो बेसिक काट्विल है वह आपको बिलकूल आना चाहिए तो पहले देख लीजे बेसिक काट्विल कैसे होता है अगर आपको नहीं पता है बेसिक काट्विल कैसे पारफेट ले किया जाता है या बेसिक काट्विल कैसे होता है कैसे करते ह अगर आपको वीडियो की टुटोरियल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है चाहिए देखिए और सिखिए काड़ विल कैसे हो तो चलो 100 काड़ विल सिखने के लिए जो एक जरूरी चीज है आपको बताना चाहूंगी वान हैंड़ काड़ विल बेसिकली दो तरीके से होता है एक लेट हैंड से होता है एक लेट हैंड से होता है देख लिएजी गया तो अगर आपकी राइट हैंड ग्राउंड में रहता है तो आपकी left hand उपर रहेगा, अगर आपकी left hand ग्राउंड पे रहेगा तो आपकी right hand जो उपर रहेगा, तो इस तरह से होता है 100 काटूर, पहला जो चीज़ है movement, आपको momentum कैसी मिलेगा, momentum आप running करके भी कर सकते हो, पहला जो चीज़ है movement, momentum, आपको जो momentum मिलेगा, उस movement, momentum के बाद जो आपको दूसरा जो काम करना है, क्या है वो है आपको जो kick करना है, आपकी पैर से kick करना है, करने के बाद जब आप पैर को kick करेंगे, तब ध्यान रखिएगा, करने के बाद आप दुरंद आपको body को bend करना है, उसके बाद कोई भी hand कोई भी हैंड आपको ग्राउंड पर रखना है उसके बात नंबर थ्री पर आता है वह है लेंडिंग लेंडिंग बहुत जाद इंपोर्ट है लेंडिंग आपको बहुत अच्छी तरीके से करना है पहला जो चीज है मुवमेंड़म उसके बात आता है किक एंड देन लेंडिंग इन चीज़ों के धन आपको रखना ही परेगा एक जो है मुवमेंड़म देन किक देन हैंड डाउन एंड देन लेंडिंग एक बात मैं आपको जरूर करना चाहूंगा बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो